Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान छोटी बुनाई का डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। इस डिजाइन को आप gents, लेडीज और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर ऑल ओवर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेने होंगे, इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं लेना होता है। चार के मल्टीपल देखिए, आप इसमें चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, फिर से चार, इस तरह से आप इसमें चार चार फंदे गिनते जाइए और लास्ट तक आपके चार ही फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है, चार सिलाइयों का डिजाइन है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। देखिए फ्रेंड्स, इस डिजाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं सोलह फंदे, चार के मल्टीपल लिए हैं। तो आप अपने प्रोजेक्ट के लिए कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर के बाद अगर आपको फंदे बढ़ाने हो तो इसमें हमें पहले दो बेसिक रो बनानी होंगी इस डिजाइन को शुरू करने से पहले। तो इन्हीं दो सिलाइयों में आप फंदे भी बढ़ा सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने सोलह फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बनाई है। अब हम इसमें पहले दो बेसिक रो बनाएंगे जो आपको बॉर्डर के बाद कंप्लीट करनी है। तो पहला फंदा इसका एस टी से इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब देखिए धागे को पीछे करेंगे और पूरी सिलाई को हम सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट कर देंगे। फिर उल्टी साइड से इसकी एक सिलाई हमें उल्टी बुननी है। ये दो सिलाइयाँ सिर्फ डिजाइन को शुरू करेंगे तभी हमें बुननी है, इन सिलाइयों को दोबारा से रिपीट नहीं करना होता है। तो ये देखिए पहली सिलाई को हमने सीधा बुनकर कंप्लीट किया है। एस्टिच को मैं दोनों साइड से उल्टा बुनती हूँ। अगर आपको स्लिप करना हो तो ये आपकी अपनी चॉइस है। तो दूसरी सिलाई है जो कि हमारी बेसिक रो है, इसे भी मैं उल्टा बुन लेती हूँ। तो ये देखिए इसकी मैंने ये दो बेसिक रो बना ली है। तो आप भी इसी तरह से दो सिलाई सीधी उल्टी बुन लीजिए। अब यहाँ से डिजाइन की पहली सिलाई है और ये इसकी सीधी साइड है, तो ध्यान से देखिए पहले फंदे को हम इस तरह से उल्टा बुनेंगे। अब धागे को पीछे करेंगे और यहाँ से देखिए एक धागा और ये दो, दो सिलाइयाँ बुनी हैं तो दो ही धागे आपको ऐसे बॉर्डर के बाद नजर आएंगे। इन दो धागे के नीचे से सिलाई डाल लीजिए और एक फंदा इस तरह से एक्स्ट्रा लंबा सा बुन दीजिए। इसे इतना लूज रखना है। और अब दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। देखिए एक और ये दो। अब यहाँ से भी एक और ये दो। इन दो धागे के नीचे से आप ऐसे सिलाई डाल लीजिए। देखिए, ये दोनों धागे आपको ऐसे दिखेंगे, ऐसे सिलाई डाल के और यहाँ से आप एक फंदा ऐसे बुन दीजिए। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो। तो ध्यान से देखिए, ये पहला फंदा स्टिच है। उसके बाद हमने यहाँ तक जो डिज़ाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करना है। तो ये देखिए, यहाँ से हम डिज़ाइन को रिपीट कर रहे हैं। एक और ये दो, इन दो धागे के नीचे से ऐसे हम सिलाई डाल के एक फंदा एक्स्ट्रा बुनेंगे। ये फंदा इतना लूज होना चाहिए और अब दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। अब यहाँ से भी हम दो धागे के नीचे से ऐसे सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा एक्स्ट्रा ऐसे बुन देंगे। फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। यहाँ से हमारा डिज़ाइन रिपीट हो रहा है। एक और ये दो धागे के नीचे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा लंबा बुनेंगे, इसको लूज रखना है। फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो। दो धागे के देखिए, एक और ये दो, इन दो के नीचे से ऐसे सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा हम लंबा सा बुन लेंगे। फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो। फिर से हम यहाँ से इन दो धागे के नीचे से ऐसे सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे। पूरी सिलाई में हम ऐसे ही करते आए हैं। स्टिच के बाद एक एक्स्ट्रा बनाया, फिर दो फंदे सीधे बनाए, फिर दो धागे के नीचे से फंदा बनाया, फिर दो सीधे बनाए, फिर दो धागे के नीचे से फंदा बनाया। पूरी सिलाई को ऐसे ही बुनते जाना है। अब ये वाले दो फंदे हम सीधे बुन देंगे। अब यहाँ स्टार्टिंग में भी एक फंदे के आगे एक्स्ट्रा बुना हुआ है तो यहाँ पर भी बुन लेना है। दो धागे के नीचे से सिलाई डालेंगे और एक फंदा ऐसे बुन देंगे। एस स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे, आप चाहो तो सीधा भी बुन सकती हैं। अब आ जाइएगा डिजाइन की दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सिलाई को देखिए, पहले फंदे को हम इस तरह से उल्टा बुनेंगे। जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया है इसको हम ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर से ये जो एक्स्ट्रा बुना हुआ है इसको स्लिप करेंगे। फिर दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। ये वाला जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया ये थोड़ा आपको लूज मिलेगा, इसको स्लिप करना है और जो बाकी के बनाए हुए फंदे हैं उनको आपने उल्टा बुनना है। देखिए इस फंदे को हम स्लिप करेंगे दो फंदे उल्टे, इस एक्स्ट्रा वाले फंदे को स्लिप करेंगे, फिर ये दो फंदे उल्टे। पूरी सिलाई को ऐसे ही बुनना है। बहुत ही आसान हमारा ये design है। ये देखिए, दो फंदे उल्टे, एक्स्ट्रा वाले फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट के फंदे को उल्टा बुन देंगे। दो सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। अब आज ये इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। पहली सिलाई पर फंदे बढ़ाए हैं, तीसरी पर हम ये फंदे कम करेंगे। तो ये देखिएगा, पहले फंदे को हमने उल्टा बुन लिया, धागा पीछे करेंगे। ये देखिए, ये एक्स्ट्रा लंबे वाला, ये बीच के दो फंदे सीधे और ये एक्स्ट्रा लंबे वाला। इन चारों को एक साथ लेंगे, बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे। टाइट हो तो हल्का सा लूज भी कर सकते हैं। चार में से एक फंदा हम इस तरह से सीधा बुनेंगे। फंदे को आप हल्का सा लूज रख लीजिए, फिर फंदे टाइट हो तो थोड़ा सा लूज कर लीजिए। इन्हीं चार फंदे में आप आगे की साइड से सिलाई डाल लीजिए और चार में से एक फंदा आप सीधा बना दीजिए और इनको उतार दीजिए। तो ये देखिए, जो फंदे हमने बढ़ाए थे वो वापस कम हो गए। अब दो फंदे ये सीधे। ये देखिए, स्टिच के बाद ये हमने चार फंदे का design बनाया। इसी को अब बार बार रिपीट करना है। तो ध्यान से देखिएगा, ये एक्स्ट्रा वाला, ये बीच के दो फंदे सीधे और ये एक्स्ट्रा लंबे वाला। चारों को चाहो तो थोड़ा सा लूज कीजिए। बैक साइड से सिलाई डाल के चार में से एक फंदा ऐसे सीधा बनाइए और इसे थोड़ा सा लूज रख लीजिए। चारों फंदे को थोड़ा सा फिर से लूज कर लीजिए। आगे से सिलाई डालिए और चार में से एक फंदा सीधा बना दीजिए, फिर चारों को सिलाई से उतार दीजिए। तो चार से यहाँ दो फंदे हो गए। अब ये दो फंदे सीधे, फिर से चार फंदे का हम design रिपीट करेंगे। देखिए, एक, दो, तीन और ये चार। दो फंदे एक्स्ट्रा वाले, दो बीच के सीधे वाले। चारों फंदे एक साथ लेंगे। बैक साइड से चार में से एक फंदा सीधा बना देंगे, फिर से चारों को लूज करेंगे और आगे से सिलाई डालकर एक फंदा फिर से सीधा बुनेंगे और इनको उतार देंगे। अब दो फंदे ये सीधे, फिर से हमने देखिए लास्ट में ये जो चार फंदे हैं, इन चारों को एक साथ लेना है। बैक साइड से सिलाई डालेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। चारों को थोड़ा सा लूज करके आगे से सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा हम इसमें से सीधा फिर से बुन देंगे। फंदे टाइट हो तो आप लूज इनको थोड़ा सा जरूर कर लीजिएगा। अब बच गया हमारा लास्ट का स्टिच, इसे हम उल्टा बुनेंगे। तो तीसरी सिलाई पर हमारे फंदे कम हो गए हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी। तो धागे को अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए।
तो ये देखिए, चार सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। अब हमें बनानी तो इसकी यही चार सिलाइयाँ हैं। पहले हमने इस वाले दो फंदे पर design बनाया, अब ये वाले दो फंदे पर design बनेगा। तो इसकी पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देख लीजिए, फिर इन्हीं सिलाइयों को रिपीट करना होगा। पहला फंदा इसका एस्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएँगे। अब देखिए यहाँ से एक और ये दो, इन दो धागे के नीचे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुनेंगे, फिर दो फंदे ये सीधे बना देंगे। यहाँ से भी एक और ये वाला दो, इन दो धागे के नीचे से एक फंदा हम ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे। पहले फंदे को छोड़कर यहाँ तक हमने जो design बनाया, अब इसी को बार बार रिपीट करना है। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो, दो धागे के नीचे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन देंगे, फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो, यहाँ से भी एक और ये दो, ऐसे दो धागे के नीचे से एक फंदा एक्स्ट्रा बुनेंगे। थोड़ा सा फंदा लूज रखिए। फिर दो फंदे ये सीधे, यहाँ पर भी देखिए दो धागे के नीचे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे बुनेंगे, फिर दो फंदे सीधे बनाएँगे, दो धागे के नीचे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बुन देंगे, दो फंदे अब सीधे और लास्ट में स्टिच को उल्टा बुनेंगे। पांच सिलाइयां design की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और उल्टी साइड है। देखिए जो बनाए हुए फंदे हैं ना, उनको हम उल्टा बुन लेंगे, लेकिन जो हमने एक्स्ट्रा फंदा बुना है इसको हम स्लिप करेंगे। तो पूरी सिलाई में आपने ऐसे ही करते जाना है। जो आपका एक्स्ट्रा लंबा सा फंदा है उसको आप स्लिप कीजिए और बाकी के जो फंदे हैं उनको उल्टा बुन दीजिए। तो छह सिलाइयाँ इस design की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई पर देखिए पहले फंदे को इस तरह से उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे बुनेंगे। अब ये एक्स्ट्रा लंबे वाला, दो बीच के सीधे और एक ये, इन चारों को हम इस तरह से एक साथ सिलाई पर लेंगे, थोड़ा सा लूज कर लेंगे। बैक साइड से सिलाई डालकर चार में से एक फंदा बुनेंगे और इस फंदे को थोड़ा सा लूज रख लेंगे। चारों को फिर से लूज करेंगे और आगे से सिलाई डालकर चार में से एक बार फिर से हम फंदा सीधा बुनेंगे। तो देखिए चार से दो हो गए। अब ये जो चार फंदे का design है, दो सीधे और चार से दो बनाना, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। दो फंदे ये सीधे आ गए, चार फंदों को इस तरह से एक साथ लेंगे, बैक साइड से एक फंदा सीधा बुना, चारों को थोड़ा सा फिर से लूज कीजिए, आगे से सिलाई डालकर एक फंदा फिर से सीधा बनाइए और चारों को उतार दीजिए। फिर चार ये हमारे जो फंदे हैं उनका डिजाइन बनाना है तो पहले वाले दो सीधे आ गए और ये दो एक्स्ट्रा वाले और दो बीच के सीधे, इन चारों को लेंगे। बैक साइड से एक फंदा सीधा बुना, फिर से लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के एक फंदा सीधा बुनेंगे और इनको उतार देंगे। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इसमें से दो को सीधा बनाइए और स्टिच को उल्टा। सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे आप उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए इस तरह से आठ सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो गया है। छोटी छोटी सी बुनाई है और बनने के बाद जो प्रोजेक्ट आपका तैयार होगा वो बहुत ही सुंदर बनेगा। अब इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को आप बार बार रिपीट कीजिए। दोबारा अगर डिजाइन को रिपीट करने में प्रॉब्लम आती है तो जो यहाँ से दो सिलाइयाँ मैंने इसकी बेसिक रो बनाई है उनको छोड़ के पहली सिलाई जो बुनना सिखाया वहाँ से लेकर यहाँ तक की आठ सिलाइयों को अपने प्रोजेक्ट पर दोबारा से देखकर बुन लीजिए, तो ये आपका डिजाइन रिपीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिजाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.